हेलो दोस्तों नमस्कार। अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है जहां रशिया को ऐसा क्या बेच रहा अपना भारत जिससे उड़ गई अमेरिका की नींद। जी हां, चीन पर पहले ही लगा चुका है इस मामले में पाबंदी अमेरिका। जी हां दोस्तों, बताएंगे क्या है वो चीज। तो वहीं साथ ही साथ PM Modi ने यूरोप में किया एक और सबसे बड़ा कमाल। पोलैंड जाकर के PM Modi ने कर दिया ऐसा काम, हर भारतीयों को होगा गर्व। तो वहीं भारत पर न्यूक्लियर बम गिरा दूंगा। आखिर दोस्तों ब्रिटेन के किसने ये सबसे बड़ी धमकी दी है जिसके बाद हो गया इसका इलाज, वहीं हाथों हाथ बताएंगे। इधर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी यूक्रेन की यात्रा करने जाते ही कि उससे पहले पुतिन के दर पर पहुंच गया China. दोस्तों आखिर क्या है ये सबसे बड़ा मामला, आखिर चीन ने ये सबसे बड़ी चाल क्यों चली? दोस्तों सारी जानकारी आपको बताएंगे, विस्तार से बताएंगे, बस आप वीडियो का अंत तक बने रहेगा। और हमेशा की तरह निरंतर देश भारत में विकास होते हुए देखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के कमेंट में जय हिंद अवश्य कह दीजिएगा। बात करें पहली बड़ी खबर की, जहां रूस को ऐसा क्या बेच रहा भारत जिससे उड़ी अमेरिका की नींद, चीन पर पहले ही लगा चुका है पाबंदी। दरअसल दुनिया के लिए नई नई बिसात बिछाने वाला अमेरिका एक बार फिर टेंशन में है। इसकी वजह है कुछ भारतीय कंपनियां जो ऐसी चीजें बना रही है जिनका इस्तेमाल मिसाइलों, जंगी विमानों और ड्रोन बनाने में किया जा सकता है। दरअसल ये कंपनियां रूस या कुछ और देशों को रक्षा उपकरण जैसी दोहरी नेचर वाली वस्तुओं को बेच रही है, जिससे अमेरिका की रातों की नींद उड़ गई है। अमेरिका ने भारतीय कंपनियों को यह चेतावनी दी है कि वे ये सुनिश्चित करें कि रक्षा उपकरण जैसी वस्तुओं का निर्यात रशिया को न किया जाए, क्योंकि ये रूस की मिसाइल टेक्नोलॉजी के लिए मददगार साबित हो सकती है। ऐसे में इन कंपनियों पर पश्चिमी देश पाबंदी लगा सकते हैं। जी हां, दरअसल ये मामला तब सामने आया जब पिछले साल नवंबर में बेंगलुरु स्थित company S I two micro systems पर रशिया को दोहरे इस्तेमाल वाली टेक्नोलॉजी बेचे जाने में कथित भूमिका की बात सामने आई थी। लेकिन दोस्तों सब में बड़ी और विचार करने वाली बात यह है कि अमेरिका चाहकर भी भारत पर पाबंदी नहीं लगा सकता, क्योंकि भारत मात्र एक ऐसा देश है जिससे अगर अमेरिका ने बैर करने की कोशिश की तो अमेरिका का अस्तित्व ही नहीं रहने वाला। जी हां, अगर आप इस बात को मानते हैं तो मेरा भारत महान कहना मत भूलेगा। तो वहीं आपको बता दें, प्रधानमंत्री मोदी जी ने यूरोप में किया एक और सबसे बड़ा कमाल। यूक्रेन युद्ध में भारतीयों का संकट मोचक रहा पोलैंड अब भारत का बन गया है स्ट्रेटेजिक पार्टनर। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यूरोप में अपनी विदेश नीति का एक बार फिर लोहा मनवा दिया है। दोस्तों मोदी जी जहां भी जाते हैं वहां पर अपना लोहा, भारत देश का लोहा मनवा ही देते हैं। फिर एक बार ये सेम खबर निकलकर सामने आई है पोलैंड से, यूरोप से, रशिया यूक्रेन युद्ध के बीच भारत और पोलैंड के बीच रणनीतिक साझेदारी का ऐलान हुआ है। यानी अब पोलैंड भारत का रणनीतिक साझेदार होगा। ये वही पोलैंड है जिसने यूक्रेन युद्ध के आरंभ में वहां फंसे हजारों भारतीय नागरिकों और छात्रों को वार जोन से बाहर निकालने में भारत का सबसे बड़ा मददगार बना था। इसीलिए PM Modi जी जब पोलैंड पहुंचे तो उन्होंने जमकर इस देश की सरकार और वहां के लोगों की तारीफ की। प्रधानमंत्री मोदी जी ने पोलैंड के प्रधानमंत्री डोनाल्ड टस्क से कहा कि आप लंबे समय से भारत के अच्छे मित्र रहे हैं। भारत और पोलैंड की मित्रता को मजबूत करने में आपका बहुत बड़ा योगदान है। आज का दिन भारत और पोलैंड के संबंधों में विशेष महत्व रखता है। आज 45 साल बाद किसी भारतीय प्रधानमंत्री ने पोलैंड का दौरा किया है। मेरे तीसरे कार्यकाल की शुरुआत में ही मुझे यह सौभाग्य मिला है। इस अवसर पर मैं पोलैंड की सरकार और वहां के लोगों को का विशेष आभार व्यक्त करता हूं। तो दोस्तों वहीं बता दें, क्या अब दोनों युद्ध होने वाले हैं समाप्त। नरेंद्र मोदी के यूक्रेन विजिट से दुनिया लगा रही है बहुत बड़ी आस। जी हाँ, बता दें आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पोलैंड विजिट के बाद यूक्रेन की यात्रा पर निकलने वाले हैं। PM Modi जी का ये दौरा रशिया यूक्रेन युद्ध के बीच हो रहा है, जबकि ये युद्ध अपने चरम पर पहुंच चुका है। मोदी की यूक्रेन यात्रा से दुनिया को उम्मीद है कि अब दोनों युद्ध समाप्त होने वाले हैं, चाहे वो इजराइल और हमास युद्ध ही क्यों ना हो। दरअसल PM Modi ने हाल ही में इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू से फोन पर बात की थी। ऐसे में दुनिया में चल रहे युद्धों को समाप्त कराने की दिशा में भारत सबसे आगे नजर आ रहा है। अब सवाल ये भी उठने लगा है कि क्या भारत दुनिया में चल रहे दोनों जंग को समाप्त करा देगा। आपको बता दें इजराइल के साथ साथ अमेरिका को भी साथ रहा है अपना भारत। ऐसे में इन युद्धों को समाप्त कराने में सबको साथ लेकर जरूरी हो चुका है। भारत ने हमेशा से एक क्लियर मैसेज दिया है कि भारत कभी भी युद्ध का नहीं बल्कि शांति में विश्वास रखता है। अब ऐसे में दोस्तों आपसे हमारा सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या दुनिया के इस आस पर खड़े उतरेंगे PM Modi जी अपना भारत? आपकी क्या राय है दोस्तों अवश्य बताइएगा। तो वहीं बता दें भारत पर न्यूक्लियर बम गिरा दूंगा। जी हां, ब्रिटेन के यूट्यूबर ने दे दी बड़ी धमकी, जिसके बाद कर दिया लोगों ने उसका इलाज। जी हां, ब्रिटेन के एक यूट्यूबर को भारत से पंगा लेना भारी पड़ गया। उसने मजाक मजाक में भारत पर न्यूक्लियर बम गिराने की बात कह दी थी। माइल्स रुटलेज नाम के इस शख्स को भारतीयों पर नस्लवादी टिप्पणियों करने के बाद सोशल मीडिया पर जमकर खरी खोटी का सामना करना पड़ गया। दरअसल ये पूरा मामला एक मीम वीडियो से शुरू हुआ जिसे उसने एक्स पर अपलोड किया था। उस वीडियो में देखा जा सकता है कि अमेरिका में छिपे हुए साइलो से परमाणु मिसाइलें निकलती दिखाई दे रही है और दुनिया भर में परमाणु युद्ध की बात कही जा रही है। ऐसे में उस वीडियो को शेयर करते हुए इस यूट्यूबर ने लिखा कि जब मैं इंग्लैंड का प्रधानमंत्री बनूंगा तो मैं ब्रिटिश हितों और आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करने वाली किसी भी विदेशी ताकत पर परमाणु बम साइलो खोल दूंगा। मैं बड़ी घटनाओं की बात नहीं कर रहा हूं, मैं छोटी सी बात पर पूरे देश को खत्म कर दूंगा। इसके कुछ मिनट बाद रुटलेज ने पोस्ट पर एक कमेंट करते हुए कहा कि मैं भारत पर हमला कर सकता हूं, जिसके बाद दोस्तों भारतीयों ने उसको ऐसा ऐसा जवाब दिया है कि रुटलेज का दोबारा ट्वीट ही नहीं आया। तो वहीं आपको बता दें प्रधानमंत्री मोदी के यूक्रेन पहुंचने से पहले पुतिन के दर पर पहुंच गया China. आखिर क्या है ये मामला? क्या कोई बड़ी और घनी चाल चलने वाला है China? बता दें पिछले ही महीने PM Modi जी रशिया में पुतिन से मिलकर आए हैं और अब चीन की पीएम ने पुतिन के दर पर कदम रख दिए हैं। इधर यूक्रेन और रशिया के बीच संघर्ष और ज्यादा गहराया है, जिसमें यूक्रेन ने अपने पांव रशिया के भीतर तक फैलाने तेज कर दिए हैं। जानकारों के हवाले से ग्लोबल टाइम्स की रिपोर्ट कहती है कि चीन और रशिया दोनों ही संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं, इसीलिए केवल आपसी मसले ही नहीं बल्कि दुनिया के मल्टी पोलराइजेशन में भी दोनों के हित एक दूसरे से सद सकते हैं। रूसी समाचार एजेंसी टेस ने कहा कि मिशुस्टीन के मुताबिक पश्चिमी देश अपने दबदबे को बनाए रखने और रूस और चीन की आर्थिक और तकनीकी क्षमता को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। दोनों देशों के वो पश्चिमी देशों के प्रतिबंधों के दबाव को मिलकर झेलना होगा और ये साझा हित होगा। ये कारण हो सकता है कि चीन और रशिया एक साथ आते दिखाई दे रहे हैं, लेकिन सोचने वाली बात यह है कि चीन के कदम पुतिन के पास, पुतिन के दर पर पीएम नरेंद्र मोदी के पहुंचने से पहले क्यों नहीं पड़े? क्यों जब China को पता चलेगा कि PM Modi यूक्रेन जाने वाले हैं तो क्यों वो रशिया के दर पर गया? ये सबसे बड़ा सवाल उठाता है दोस्तों। चीन की हमेशा से यही रणनीति, यही राजनीति रही है कि वो बाहर कुछ और मैसेज देता है और इंटरनल उसके मन में कुछ और ही होता है। इस पर आपकी राय तो बनती है दोस्तों। तो वहीं बड़ी खबर बता दें, आखिर रूस ने क्यों बनाई लकड़ी की पनडुब्बी?
आखिर किसको बना रहा था बेवकूफ? सैटेलाइट तस्वीरों से हो गया है बड़ा खुलासा। बता दें, रूस ने काला सागर में मौजूद सेवास्तोपोल बंदरगाह पर लकड़ी की पनडुब्बी बनाकर रखी है। सैटेलाइट तस्वीरों में इसका बड़ा खुलासा हुआ है। ये जिस पनडुब्बी की नकल है उसे यूक्रेन की मिसाइल ने बुरी तरह से क्षतिग्रस्त कर दिया था, उसकी मरम्मत हो रही है। ये एकदम ट्रोजन हॉर्स वाली कहानी जैसा मामला है दोस्तों। लकड़ी की सबमरीन से छल किया जा रहा है, जिसका खुलासा सैटेलाइट तस्वीरों में हाल ही में हुआ। यूं कि रशिया ने अपनी एक पनडुब्बी की हूबहू नकल बनवाई, वो भी लकड़ी से। इसे ब्लैक सी फ्लीट यानी काला सागर में मौजूद उसकी फ्लीट में रखवा दिया। ये फ्लीट रशिया के सेवास्तोपोल बंदरगाह शहर में तैनात है। न जाने रूस किसको बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन सैटेलाइट से कौन ही बच पाया है। लकड़ी की इस पनडुब्बी करीब छप्पन मीटर लंबी थी। इसे ये एक रेप्लिका मानी जा रही है, किसी की नकल मानी जा रही है। असल में रूस की पनडुब्बी रोस्तोव ऑन डोन को यूक्रेनी हमले में डुबो दिया गया। दुनिया को यह ना पता चले कि रूस की पनडुब्बी खत्म हो चुकी है, इसलिए रशिया ने ठीक वैसी लकड़ी की पनडुब्बी बनवाई और फ्लीट में तैनात कर दिया। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं दोस्तों आखिर विश्व स्तर लेवल पर कैसी कैसी पॉलिटिक्स चलती है। तो वहीं आपको बता दें, दिल्ली पुलिस की राजस्थान में बहुत बड़ी कार्रवाई, भिवाड़ी से छह आतंकी गिरफ्तार, देश में करने की थी इनकी बहुत बड़ी योजना। जी हां, दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने गुरुवार को अलकायदा से जुड़े एक आतंकी मॉड्यूल को ध्वस्त किया है। ये ऑपरेशन तीन राज्यों में फैला था और इसके परिणाम स्वरूप चौदह संदिग्ध आतंकवादियों को गिरफ्तार किया गया। इस संयुक्त प्रयास में झारखंड, राजस्थान और उत्तर प्रदेश के पुलिस बल शामिल थे। रांची निवासी डॉक्टर इश्तियाक को इस आतंकी मॉड्यूल का सरगना बताया गया है। इस समूह की योजना देश भर में कई बड़े हमले करने की थी। इन गतिविधियों की तैयारी के लिए सदस्यों को विभिन्न स्थानों पर हथियारों का प्रशिक्षण दिया गया था। राजस्थान में पकड़े गए छह संदिग्ध भिवाड़ी में हथियार चलाने की ट्रेनिंग देने के लिए जिम्मेदार थे। इससे पता चलता है कि मॉड्यूल के अंदर एक सुव्यवस्थित संरचना है जिसमें अलग अलग सदस्यों को विशिष्ट भूमिकाएं सौंपी गई है। यानी कि दोस्तों ये लोग कुछ बहुत बड़ा योजना बनाकर बैठे थे भारत को दहलाने की। जी हाँ, तो वहीं बता दें कि क्या क्या सपने देख रहा है ये पाकिस्तानी जैद हामिद। कह रहा है कि मुस्लिम राज आएगा तो भारत के मंदिरों को गजनवी की तरह तोड़े जाएंगे। जी हाँ, आपको बता दें, भारत के खिलाफ आग उगलने वाले पाकिस्तानी टीवी होस्ट जैद हामिद ने एक बार फिर गजवाए हिंद को लेकर भड़काऊ बयान दिया है। सोशल मीडिया पर उसका एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें वो कहता है कि गजवाए हिंद के बारे में बहुत अच्छी तरह समझ लें कि ये एक बहुत ही खौफनाक जंग होगी। टीवी डिबेट में लाल टोपी पहने दिखने वाला यह शख्स लगातार हिंदुओं के खिलाफ जहर उगलता रहता है और जो हमारी खबरें देखते हैं दोस्तों उनको पता होगा, वो पहचानते होंगे इस जैद हामिद को। अब ये वीडियो कब का है ये पता नहीं, लेकिन जैद ने जो बातें कही है वो पाकिस्तानियों की मानसिकता जरूर सामने ला रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर किताब लिखने वाले मधु पूर्णिमा किश्वर समेत कई लोगों ने इसे वीडियो को शेयर किया है। जैद हामिद कहता है ये बहुत खौफनाक जंग कई साल चलेगी। ये वो जंग है कि जिसमें एक मर्तबा, आखिरी मर्तबा जब भारत मुसलमानों के कब्जे में आएगा तो फिर हमारे पास ही रहेगा वो जो बूत परस्त यानी मूर्ति पूजा करने वाले थे, उनकी आखिरी नस्ल सिर्फ हिंद के अंदर रह गई है। पूरी मुसलमान दुनिया में कहीं भी आपको इस तरह के मुशरिक यानी बहुदेववादी नहीं मिलते जैसे हिंद के अंदर मिलते हैं। ये वही नस्ल है जो काबा के अंदर बूत बनाकर रखी हुई थी। अब वही बूत और उस जैसे हजारों बूत और खुदा इन्होंने भारत में रखे हुए हैं। उसने आगे कहा, एक दफा फिर इन सारे बूतों को तोड़ा जाएगा, उस सारे मंदिर उसी तरह तोड़े जाएंगे जैसे महमूद गजनवी ने सोमनाथ के मंदिर और दूसरे तोड़े थे।
अब बूथ परस्ती का मुकम्मल खात्मा कर दिया जाएगा। जाहिर है ये जंग खौफनाक होगी, एक दिन की नहीं है। जी हाँ, अब ऐसे में दोस्तों कई भारतीयों ने लाल टोपी के इस बयान को सुनकर, इस पाकिस्तानी की बात सुनकर इसको मानसिक रोगी बताया है। बहरहाल दोस्तों आपका जवाब देना चाहेंगे इस जैद हामिद को, तो वहीं आपको बता दें अमेरिका में गूंजा ओम शांति शांति। जी हाँ, डेमोक्रेटिक पार्टी के आयोजन में हिंदू पुजारी का भाषण हुआ वायरल। जी हाँ, अमेरिका के शिकागो में डेमोक्रेटिक नेशनल कन्वेंशन के तीसरे दिन एक हिंदू पुजारी ने अपना पहला भाषण दिया। इस दौरान पूरा हॉल ओम शांति शांति के नारे से गूंज उठा। इस दौरान मैरीलैंड के एक मंदिर के पुजारी राकेश भट्ट ने अमेरिका की एकता के लिए आशीर्वाद मांगते हुए वैदिक प्रार्थना की। राकेश भट्ट ने अपने भाषण के दौरान कहा कि भले ही हमारे बीच मतभेद हो, कन्फ्लिक्ट्स हो, लेकिन जब राष्ट्र की बात आती है तो हमें एकजुट होना ही चाहिए, हमें एक मत होना ही चाहिए, हमें एक साथ सोचना ही चाहिए। ये सब समाज की बेहतरी के लिए है। राकेश भट्ट ने अमेरिका के लोगों से एक ऐसे नेता चुनने की अपील की है जो वसुधैव कुटुंबकम की वैदिक परंपरा में विश्वास करता हो। राकेश भट्ट मैरीलैंड के श्री शिव विष्णु मंदिर के पुजारी हैं। तो वहीं नेक्स्ट खबर आपको बता दें, बांग्लादेश में आईएसआई रच रही थी भारत के खिलाफ ऑपरेशन पिन कोड 2.0 अलर्ट पर खुफिया एजेंसियां। जी हां, बांग्लादेश में पूर्व प्रधानमंत्री शेख हसीना के खिलाफ साजिश कर सत्ता से बेदखल करने के बाद pakistan की खुफिया एजेंसी आईएसआई के मंसूबे इन दिनों चरम पर है। आईएसआई अब बांग्लादेश को बेस बनाकर भारत के खिलाफ बड़ा गेम प्लान तैयार कर रही है। इसके लिए आईएसआई ने बांग्लादेश में अपने एजेंट को भी एक्टिव कर दिया। खुफिया एजेंसियों से मिले ताजा इनपुट के मुताबिक आईएसआई ने भारत के खिलाफ ऑपरेशन पिन कोड 2.0 शुरू किया है। हालांकि आईएसआई की गतिविधियों पर देश की खुफिया एजेंसियों की पूरी नजर है। आईएसआई ने जानबूझकर ऑपरेशन पिन कोड 2.0 की शुरुआत 15 अगस्त 2024 को की है। तो वहीं आपको बता दें, बांग्लादेश में हिंदुओं के खिलाफ हिंसा रुकने का नाम नहीं ले रहा है। मजबूर होकर शिक्षक ने दे दिया इस्तीफा। इस्कॉन प्रवक्ता ने किया है सबसे बड़ा दावा। दोस्तों बांग्लादेश में हिंसक प्रदर्शन के बाद शेख हसीना ने इस्तीफा दिया और भारत आ गई। हसीना सरकार के गिरने के बाद बांग्लादेश में हिंदुओं पर खूब हमले हुए और अत्याचार हुआ। देश में अंतरिम सरकार भी बन गई है, लेकिन इसके बावजूद भी हिंदुओं के खिलाफ हो रही हिंसा रुकने का नाम नहीं ले रही है। इस पर कोलकाता इस्कॉन के उपाध्यक्ष और प्रवक्ता राधा रमन दास ने बीते रोज इक्कीस अगस्त को सोशल मीडिया पर लिखा कि हिंदुओं के खिलाफ लगातार दुर्व्यवहार हो ही रहा है। इस्कॉन प्रवक्ता ने वीडियो पोस्ट करते हुए दावा किया है कि बांग्लादेश में हिंदू शिक्षक को इस्तीफा देने के लिए मजबूर होना पड़ा क्योंकि उनके पूर्व छात्र उन्हें परेशान कर रहे हैं और उनके साथ दुर्व्यवहार किया जा रहा है। उन्होंने वीडियो पोस्ट करते हुए लिखा कि बांग्लादेश में एक और हिंदू शिक्षक को मुसलमान छात्रों द्वारा अपमानित किया गया, जबरन उनसे त्याग पत्र मांगा जा रहा है, शिक्षकों को, हिंदू शिक्षकों को डराया जा रहा है। दोस्तों हिंदुओं की सुरक्षा का आश्वासन तक दिया गया है यूनुस सरकार की तरफ से, यूनुस की अंतरिम सरकार की तरफ से, लेकिन दोस्तों हिंदुओं पर अत्याचार कम होते नजर नहीं आ रहे हैं। न जाने आखिर किसकी ये सबसे बड़ी चाल है। तो वहीं आपको बता दें, क्या अब हमेशा के लिए भारत में ही रह जाएंगी बांग्लादेश की पूर्व पीएम शेख हसीना? दोस्तों बांग्लादेश में तख्ता पलट के बाद प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देकर शेख हसीना भागकर भारत तो आ गई, लेकिन अब यहाँ से उनका कहीं और जाना बेहद मुश्किल है। अब उनके पास दो ही रास्ते हैं, या तो वो वापस बांग्लादेश जाए जहां सरकार उन पर केस चलाने के लिए तैयार बैठी है, या फिर वो भारत में ही रह जाएं, जिसके लिए शायद यहाँ की सरकार कभी तैयार नहीं होगी। तो अब शेख हसीना के पास रास्ता क्या है? आखिर वो क्यों किसी और दूसरे देश की शरण में नहीं जा रही है? आखिर बांग्लादेश वापसी उनके लिए ताउम्र क्यों मुश्किल है? दोस्तों, बांग्लादेश में मोहम्मद यूनुस के नेतृत्व में जो अंतरिम सरकार बनी है उसने शेख हसीना का राजनयिक पासपोर्ट रद्द कर दिया है, यानी कि अब शेख हसीना किसी भी दूसरे देश की यात्रा नहीं कर सकती हैं। तो उनके पास एक ही उपाय है कि वो जहां है अब वहीं रहे, यानी कि भारत में ही रहे। हालांकि ऑप्शन तो शेख हसीना के पास ये भी है कि वो बांग्लादेश वापस लौट जाए, लेकिन अगर शेख हसीना बांग्लादेश वापस जाती है तो तुरंत ही उनकी गिरफ्तारी हो जाएगी। तो वहीं दोस्तों आपको बता दें, नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के बीच हुआ गठबंधन, फारूक अब्दुल्ला ने कर दिया बड़ा ऐलान। दोस्तों, jammu kashmir के पूर्व मुख्यमंत्री और jammu और कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस नेका के अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला ने विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस के साथ गठबंधन का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि नेका और कांग्रेस गठबंधन को अंतिम रूप दिया गया, शाम तक चरणवार सूची प्रकाशित की जाएगी। कांग्रेस ने भी अपने एक्स अकाउंट से गठबंधन की घोषणा की है, जिसमें कहा कि आज पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी ने श्रीनगर में नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला और उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला से मुलाकात की है। तो वहीं बता दें कि ये थे अभी की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूँ आपको बहुत अच्छी लगी होगी। थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के कमेंट में जय हिंद अवश्य कहिएगा। मिलते हैं अगली बड़ी खबर में। और दोस्तों वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।